यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और साथ ही दबाएं बेल आइकन। हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बरनौली प्रमेय, आर्किमिडीज प्रिंसिपल और पास्कल के नियम के बारे में, और साथ ही इनकी एप्लीकेशन के ऊपर भी हम बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले हम बात करेंगे भाई आयतन और घनत्व में क्या फ़र्क है, क्योंकि कई बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों और हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई आयतन और घनत्व में आखिर में फ़र्क क्या है। तो सिंपल मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा दोस्तों, और क्वेश्चन क्या पूछा जाता है ये भी हम डिस्कस करेंगे। आयतन क्या होता है दोस्तों? आयतन यानी वॉल्यूम। हम कहते हैं भाई कोई भी वस्तु जो जगह घेरती है, जितना स्थान घेरती है, वो उसका क्या कहलाता है? आयतन। ये बात ठीक है दोस्तों, जो जितना ज़्यादा जगह घेरेगा उसका आयतन उतना ज़्यादा होगा। ठोस, तरल और गैस की बात करूं तो सबसे ज़्यादा जगह घेरती हैं गैस, तो गैसों का आयतन सबसे ज़्यादा होता है। और सबसे कम जगह घेरती घेरते हैं ठोस, तो ठोसों का आयतन सबसे कम होता है। दूसरी चीज़ आती है दोस्तों घनत्व। घनत्व क्या होता है? कण कितने पास पास हैं। सिंपल शब्दों शब्दों में ये होती है आपकी डेंसिटी। और अगर मैथ की फॉर्म में अगर मैं डेंसिटी को डिफाइन करूँ तो मास पर यूनिट वॉल्यूम यानी द्रव्यमान बटे में आयतन को हम डेंसिटी कहते हैं। अब देखिए दोस्तों, अगर कण होंगे पास पास तो डेंसिटी होगी ज़्यादा, और कण होंगे दूर दूर तो डेंसिटी होगी कम। ठीक है जी। जैसे अगर मैं आपको बात करूं, कहूँ जनसंख्या घनत्व, तो जनसंख्या घनत्व का क्या मतलब होता है दोस्तों कि एक किलोमीटर एरिया में कितने व्यक्ति रह रहे हैं, यही मतलब होता है। अगर जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है तो इसका मतलब एक किलोमीटर, मान लो ये एक किलोमीटर एरिया है और जनसंख्या घनत्व अगर कम है तो इस एरिया में आपके कम व्यक्ति रह रहे हैं, और जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है तो इस एरिया में व्यक्ति ज़्यादा रह रहे हैं। तो कण जितने पास पास होंगे घनत्व उतना ही क्या होगा, ज़्यादा होगा, और कण जितने दूर दूर होंगे घनत्व उतना ही क्या होगा, आपका कम होगा। यानी आयतन और घनत्व एक दूसरे के अपोजिट हैं। आयतन का मतलब है कोई चीज़ कितनी जगह घेरती है। अगर वस्तु के कण दूर दूर होंगे तो वो ज़्यादा जगह घेरेगी, लेकिन घनत्व फिर कम हो जाएगा। तो अगर आपको एक चीज़ के बारे में पता चल जाता है तो दूसरे के बारे में भी आप बता सकते हो। इसका मतलब अगर गैसों का आयतन सबसे अधिक है तो गैसों का घनत्व सबसे कम होना चाहिए। अब क्वेश्चन क्या पूछा जाता है दोस्तों, एक काफ़ी फेमस क्वेश्चन है, ये देखिए।
जब बर्फ़ को 20 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसके घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैं यहाँ आयतन पे भी पूछ सकता था, यहाँ डेंसिटी पर पूछा गया है, तो दोनों क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं दोस्तों। अब देखिए क्या मतलब होता है, समझिए थोड़ा। तो दोस्तों ये क्रिस्टलीय स्ट्रक्चर है वाटर की और बर्फ़ की, और वाटर जब लिक्विड स्टेट में है और गैसीय स्टेट में है, देखिए क्या फ़र्क है। जो पहली स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही है दोस्तों, ये स्ट्रक्चर है हमारी, ये जो स्ट्रक्चर है पहली स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर बर्फ़ की है दोस्तों। और बर्फ़ के अणु पेंटागन फॉर्म में अरेंज होते हैं, जैसे आपको दिखाई दे रहा है पंचभुज के आकार के हैं, आकार की ये स्ट्रक्चर बना लेते हैं, जिसकी वजह से बर्फ़ के अणुओं के बीच में ज़्यादा गैप क्रिएट हो जाता है, जगह ये ज़्यादा घेरते हैं, यानी बर्फ़ का आयतन ज़्यादा होता है किसकी तुलना में, पानी की तुलना में। अब क्वेश्चन क्या था, जब बर्फ़ को जीरो डिग्री बीस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया गया तो घनत्व पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो बर्फ़ जीरो डिग्री सेल्सियस पे आपकी होती है दोस्तों, और आपको ये गर्म करना है कितने डिग्री तक, बीस डिग्री तक। अब देखो क्या होगा दोस्तों, जब आप बर्फ़ को पिघलाओगे तो अणु एक दूसरे के करीब आ जाएंगे और ये स्ट्रक्चर आ जाएगी, ये लिक्विड फॉर्म में आ गए। तो क्या होगा दोस्तों, कण जितने पास पास होंगे, देखो बर्फ़ के अंदर तो कण दूर दूर है, यानी बर्फ़ का घनत्व कम है। जब आपने पिघलाना शुरू किया तो कण पास पास आ गए, यानी घनत्व बढ़ा। तो जब आप पिघलाओगे तो पहले तो क्या होगा, डेंसिटी इंक्रीज होगी, चार डिग्री सेल्सियस तक डेंसिटी इंक्रीज होगी, और चार डिग्री सेल्सियस पे आपको पता है पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, मतलब चार डिग्री सेल्सियस पर कण सबसे क्लोज होंगे। मान लो ये सिचुएशन चार डिग्री सेल्सियस की है, और इसके बाद अगर फिर गर्म आप करोगे तो पानी के अणुओं को गतिज ऊर्जा मिलेगी, काइनेटिक एनर्जी मिलेगी, और ये एक दूसरे से दूर जाना शुरू कर देंगे और फिर से आपकी डेंसिटी कम होनी शुरू हो जाएगी। तो घनत्व घनत्व पर क्या क्या प्रभाव पड़ा दोस्तों, पहले तो कण पास पास आए, घनत्व आपका बढ़ा, और फिर आपने चार डिग्री से फर्दर गर्म किया तो कण दूर चले गए और घनत्व कम हुआ। तो आंसर आना चाहिए, अगर मैं डेंसिटी की बात करूं दोस्तों, पहले तो डेंसिटी बढ़ेगी चार डिग्री सेल्सियस तक और फिर घटेगी। तो जब बर्फ़ को 20 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो डेंसिटी पर क्या प्रभाव पड़ता है दोस्तों, पहले डेंसिटी आपकी बढ़ती है और फिर घटती है। और अगर मैं आयतन पे पूछता तो दोस्तों क्या होता, आयतन पहले कम होता और फिर बढ़ता। Archimedes principle, आर्कमिडीज का सिद्धांत क्या है? तो आर्कमिडीज का सिद्धांत क्या है दोस्तों, जरा ये देखिए। जब किसी वस्तु को हम तरल में यानी लिक्विड में फुली यानी पूर्ण रूप से या पार्शियली डुबो देते हैं तो उसके वेट में कमी आ जाती है, और उसके वेट में कमी जो आती है वो उसके द्वारा हटाए गए पानी के भार के बराबर होती है। ये आर्किमिडीज का प्रिंसिपल है दोस्तों। देखिए, जब मैं किसी वस्तु को पानी में डुबोता हूँ तो ये वस्तु क्या करेगी, पानी को हटाएगी। जितना पानी ये वस्तु हटाएगी, जो इसने ये वाटर हटाया है, उतना ही इस वस्तु के वेट में कमी आ जाएगी। जब हम वस्तु को पानी में डुबोते हैं तो ग्रेविटी से नीचे की तरफ खींचती है और इस पर ऊपर की तरफ रिएक्शन के रूप में एक बल लगता है, जिसे हम कहते हैं अप थ्रस्ट या उत्प्लावन बल, जिसे हम बियॉन्से फोर्स कहते हैं। तो ऊपर की तरफ लगने वाला फोर्स कहलाता है उत्प्लावन बल। तो जब भी दोस्तों हम पानी में कूदते हैं तैरने के लिए, तो पानी हमारे ऊपर एक ऊपर की तरफ बल लगाता है, जिसे हम उत्प्लावन बल कहते हैं। तो हर वस्तु में ये बल लगता है। तो आर्किमिडीज़ का प्रिंसिपल क्या कहता है, जब किसी वस्तु को आप पानी में डुबोते हो, या तो पूरा का पूरा या पार्शियली, तो उसके वेट में कमी आ जाती है। और उसके वेट में कमी कितनी आती है, जितना वो पानी हटाती है। यहाँ पे एक चीज़ और देखिए दोस्तों, जब आप किसी चीज़ को पानी में डालते हो तो मान लीजिए ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जहाँ से इसका वेट नीचे की तरफ एक्ट करेगा, तो भार तो नीचे की तरफ कार्य करेगा दोस्तों, और ऊपर की तरफ एक बल लगेगा जिसे हमने कहा उत्प्लावन बल। तो दोस्तों तैरने के लिए उत्प्लावन बल आपका ज़्यादा होना चाहिए भार से। तो जिनका भी उत्प्लावन बल ऊपर की तरफ लगने वाला बल ज़्यादा होगा किसके कंपैरिजन में, उसके वेट के कंपैरिजन में, वो वस्तुएं आसानी से तैरेंगी। ठीक है जी दोस्तों। और हम ये भी कह सकते हैं, एक हम बात करते हैं घनत्व के रूप में भी हम इसे कह सकते हैं, जिन वस्तुओं का घनत्व पानी के घनत्व से क्या होगा, कम होगा, वो पानी में तैरेंगी। तो अब देखिए दोस्तों तैरने का क्या नियम है, तैरने का नियम। तो तैरने के नियम के अंदर दोस्तों यहाँ पे तीन केस बनते हैं। पहला केस है कि वस्तु का भार उत्प्लावन बल F यानी उत्प्लावन बल से ज़्यादा है। तो ये पहला केस है जब वस्तु का भार उत्प्लावन बल से ज़्यादा है, उत्प्लावन बल जो ऊपर की तरफ लग रहा है, तो वस्तु डूब जाएगी दोस्तों इस केस में। दूसरा केस, वस्तु का भार और उत्प्लावन बल बियॉन्ड जो आपका बियॉन्से फोर्स है वो दोनों बराबर हैं, तो वस्तु तैरेगी लेकिन उसका कोई भी हिस्सा पानी से बाहर नहीं होगा। जैसे बर्फ़ जब तैर जब बर्फ़ पानी में तैरती है तो बर्फ़ का वन बाई टेन पार्ट पानी से बाहर होता है। लेकिन जब ये केस आएगा सेकंड वाला, जब डब्ल्यू और एफ बराबर है यानी वेट और उत्प्लावन बल बराबर है, तो वस्तु का कोई भी हिस्सा बाहर नहीं होगा। तीसरा केस दोस्तों, अगर वस्तु का भार कम है उत्प्लावन बल यानी फोर्स से, तो वस्तु तैरेगी और उसका कुछ भाग पानी से बाहर भी होगा। तो ये तीन केस बनते हैं दोस्तों। उसके बाद जब कोई वस्तु तैरती है तो एक चीज़ और चाहिए हमें संतुलन बनाने के लिए, वो क्या चीज़ है? तैरती हुई वस्तु में बैलेंस बनाने के लिए जो उसका मेटा सेंटर है यानी मित केंद्र है, वो गुरुत्व केंद्र से ऊपर होना चाहिए, यानी जो मेटा सेंटर है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी से ऊपर होना चाहिए। अब यहाँ पे दो बातें आई दोस्तों, मेटा सेंटर क्या होता है और सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या होता है, तो इनके बारे में हम बात करेंगे, फिर हम थोड़ा आगे डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले है गुरुत्व केंद्र। वह बिंदु जहाँ वस्तु का सारा भार संकेंद्रित होता है उसे गुरुत्व केंद्र कहते हैं। इसका क्या मतलब है समझिए दोस्तों, हर एक वस्तु के अंदर एक पॉइंट ऐसा होता है जब आप उस पर बल लगाते हो तो पूरी वस्तु पर समान बल लगता है, उस पॉइंट को गुरुत्व केंद्र कहते हैं। थोड़ा समझिए दोस्तों, मान लो एक ये बार है और अगर मैं इस पे इधर से बल लगाऊं यहाँ से, तो दोस्तों क्या होगा देखिए, जब आप इधर से बल लगाओगे तो ये ऐसे मूव कर जाएगी। इसका मतलब इस एंड पे बल ज़्यादा लग रहा है, ये ऊपर की तरफ चला गया और ये एंड आपका नीचे झुक गया, यानी वस्तु संतुलन की अवस्था में अभी नहीं है। इसका मतलब कहीं पे बल ज़्यादा लग रहा है और कहीं पे बल कम लग रहा है। जो एंड ऊपर की तरफ चला गया यहाँ पे बल लग रहा है ज़्यादा, और जो एंड नीचे रह गया यहाँ पे बल लग रहा है कम। अब मैं इसको बदल दूँ दोस्तों, मैं यहाँ से बल लगाता हूँ इस पर, देखिए इस एंड से बल लगाता हूँ ऊपर की तरफ, तो देखिए क्या होगा दोस्तों, ये वस्तु ऐसे मूव कर जाएगी। इसका मतलब अब की बार इस एंड पे बल ज़्यादा लगा और इस एंड पे बल कम लगा, अभी भी वस्तु संतुलन की अवस्था में नहीं है। लेकिन बीच में दोस्तों एक पॉइंट ऐसा आएगा, अगर मैं यहाँ पे बल लगाऊं यहाँ पे, तो ये वस्तु आपकी संतुलन की अवस्था में आ जाएगी और ये स्ट्रेट रहेगी। इसका मतलब बीच में एक पॉइंट ऐसा होगा जहाँ पे बल लगाने पर पूरी वस्तु पर समान बल लगेगा और उस पॉइंट को हम कहते हैं गुरुत्व केंद्र। तो आपको पता चला दोस्तों, गुरुत्व केंद्र वो पॉइंट होता है जहाँ पर बल लगाने पर पूरी वस्तु पे एक समान बल लगता है। उसके बाद दूसरा वर्ड आया था दोस्तों मित केंद्र यानी मेटा सेंटर। मेटा सेंटर क्या होता है देखिए, मित केंद्र तैरती हुई वस्तु द्वारा हटाया गया द्रव के गुरुत्व केंद्र को उत्प्लावन केंद्र कहते हैं। ये बात ठीक है दोस्तों, जो वस्तु पानी हटाएगी तो उसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा उसको एक विशेष नाम दिया गया है उत्प्लावन केंद्र। उसके बाद उत्प्लावन केंद्र से जाने वाली ऊर्ध्व रेखा जिस बिंदु पर वस्तु के गुरुत्वीय केंद्र से जाने वाली प्रारंभिक रेखा को काटेगी उसे मित्र केंद्र कहते हैं, मित केंद्र कहते हैं। तो ये परिभाषा दोस्तों लिखी हुई है, तो मैं आपको ये समझाता हूँ इसका मतलब क्या है दोस्तों। ज़रा फिगर देखिए, ये एक शिप है दोस्तों, ये वस्तु दिखाई गई है और ये जो पॉइंट जी लिखा गया है ये देखिए, ये दोस्तों ये ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, यानी ये इस जहाज़ का, इस शिप का मिड पॉइंट है जहाँ पे बल लगाने पर इस जहाज़ पे एक समान बल लगेगा। और ये लाइन जो वर्टिकली इससे गुजर रही है, ये एक लाइन है जो कहाँ से गुजर रही है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से। और ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी जी किसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, शिप का। अब मान लीजिए दोस्तों ये जो नीचे पानी दिखाया गया है, इस शिप ने ये पानी हटाया है और जो जी वन है इस पानी का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। जी किसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, इस शिप का, और जी वन किसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी, इस पानी का। अब यहाँ से मैंने एक लाइन पास की, वर्टिकल लाइन, और वस्तु के सेंटर ऑफ ग्रेविटी से भी मैं एक, एक लाइन पास की, वर्टिकल लाइन, और ये दोनों लाइन यहाँ इस बिंदु पे काट रही है, इस बिंदु पे, और इसे मैं कह रहा हूँ एम यानी मेटा सेंटर। यानी मेटा सेंटर क्या है, वस्तु के सेंटर ऑफ ग्रेविटी से एक वर्टिकल लाइन आपने पास की, एक वस्तु द्वारा हटाए गए पानी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी से एक लाइन पास की, और दोनों जहाँ पे काटेंगी उस पॉइंट को हम कहते हैं मेटा सेंटर, मित केंद्र। और बैलेंस बनाने के लिए दोस्तों हमने क्या पढ़ा था जरा देखिए, तैरती हुई वस्तु में संतुलन के लिए मित केंद्र सेंटर ऑफ ग्रेविटी से क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए। ये वस्तु का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है जी, और ये मित केंद्र है, और ये देखिए यहाँ ऊपर है, तो यहाँ बैलेंस बनेगा, वस्तु तैरेगी। अगर ये एम नीचे होता इस जी से तो वस्तु बैलेंस नहीं बना पाती और डूब जाती। तो तैरते हुए आपको बैलेंस बनाने के लिए पानी इस प्रकार हटाना पड़ता है कि आपका meta centre centre of gravity से ऊपर हो, तभी आप तैर पाओगे। तो दोस्तों ये तैरने के नियम थे। उसके बाद दोस्तों पास्कल का नियम। तो पास्कल का नियम क्या कहता है? पास्कल का नियम, पास्कल्स लॉ, जब किसी बंद बर्तन में किसी द्रव के ऊपर दबाव डाला जाता है तो वो दबाव सभी बिंदुओं पे एक समान लगता है। ये पास्कल का नियम है। मान लीजिए दोस्तों ये एक पिस्टन है, यहाँ से मैंने फोर्स लगाया और ये आपका लिक्विड है, तो यहाँ पे ये जो पी आपको पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, ये पॉइंट, ये अलग-अलग पॉइंट है, और इन सभी पॉइंटों पे प्रेशर क्या होगा, सेम होगा। तो ये पास्कल का नियम कहता है कि जब आप प्रेशर लगा अप्लाई करते हो किसी क्लोज वेसल के अंदर तो वो सभी पॉइंटों पे एक समान लगता है। ये पास्कल का नियम है दोस्तों। अब पास्कल के नियम पे क्या-क्या चीज़ें काम करती हैं जरा ये समझिए। Hydraulic lift, hydraulic press, hydraulic brake, ये सारे के सारे पास्कल के नियम पे काम करते हैं। तो हाइड्रोलिक लिफ्ट, हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक, यानी जिनमें भी हाइड्रोलिक वर्ड है वो जनरली पास्कल के नियम पे काम कर रहे हैं दोस्तों। पास्कल का नियम क्या कह रहा है, जब हम बंद बर्तन में किसी भी तरल पर दबाव डालते हैं तो वह दबाव सभी बिंदुओं पे एक समान लगता है। यही कारण है दोस्तों, जैसे आपने पिचकारी देखी होगी छेद वाली, जिसमें बहुत सारे छेद हो, अगर आप दबाव डालोगे तो सभी छेदों से बराबर पानी निकलता है, अगर छेदों का डायमीटर सेम हो, क्योंकि हर एक पॉइंट पे प्रेशर क्या होता है, सेम। अगर छेद छोटे बड़े होंगे फिर पानी अलग-अलग निकलेगा। तो ये भी पास्कल का नियम है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जिससे एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो है दोस्तों बरनौली प्रमेय। तो बरनौली प्रमेय क्या है दोस्तों, ये समझिए जरा। यह प्रमेय पहले तो law of conservation of energy पर आधारित है, ऊर्जा के संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है। और ये क्या कहती है, जब कोई तरल पदार्थ एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहता है तो उसके मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर तीन चीज़ों का योग, यानी तीन चीज़ कौन कौन सी दोस्तों? दाब, प्रेशर, गतिज ऊर्जा, काइनेटिक एनर्जी और स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी, इन तीनों का योग हर बिंदु पे कांस्टेंट रहेगा। कांस्टेंट यानी नियत। तो ये बरनौली प्रमेय है। देखिए, मान लीजिए यहाँ पे आपका लिक्विड बह रहा है, तो एक पॉइंट ये है जहाँ पे वेलोसिटी v1 है, प्रेशर P1 है, और अगर मैं यहाँ पे आपकी पोटेंशियल एनर्जी और बताऊँ तो मैं S से रिप्रेजेंट करता हूँ। मान लो वो पोटेंशियल एनर्जी S1 है, तो इस पॉइंट पे मान लो जो ये एरो दिखाई दे रहा है, इस पॉइंट पे मैंने इन तीनों का सम किया और मान लो ये 10 यूनिट है। इसी प्रकार अगर मैं इस पॉइंट पे इन इसी पॉइंट पे भी तीनों चीज़ निकालूँ, we two point पे जहाँ पे वेलोसिटी we to है, यहाँ पे मान लो आपकी पोटेंशियल एनर्जी एस टू है, इन तीनों का सम करूँ फिर से 10 आएगा। और इसी प्रकार ये पॉइंट जहाँ पे वेलोसिटी we three है, तीनों का सम करूँ तो फिर से क्या आएगा 10। अगर एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी चीज़ इस हिसाब से कम होगी कि तीनों का जो सम है वो कांस्टेंट रहेगा। तो law of conservation of energy यानी नेट एनर्जी जो आपकी है वो कंजर्व रहनी चाहिए। तो अब आप देखोगे यहाँ पे क्या दिखाया गया है, अगर वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो प्रेशर कम हो जाएगा और वेलोसिटी कम होगी तो प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे वेलोसिटी कम है we one point पे तो प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ we two point पे वेलोसिटी ज़्यादा है तो प्रेशर कम है, एंड सो ऑन। तो यहाँ पे क्या होता है कि Bernoulli's theorem आपको एक ये बात भी कह रही है कि अगर आप वेलोसिटी बढ़ाओगे तो प्रेशर कम हो जाएगा और वेलोसिटी कम करोगे तो प्रेशर बढ़ जाएगा। ठीक है जी। तो ये बरनौली प्रमेय है और किस पे काम करती है, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर काम करती है। अब इसकी एप्लीकेशन देखिए दोस्तों क्या क्या है, क्या क्या यूज़ है, एप्लीकेशन है। सबसे पहले समान दिशा में अत्यंत समीप गतिशील नाव अथवा बसों में आकर्षण। होता क्या है दोस्तों, अगर मान लो ये दो बस हैं, एक ये है और एक ये है, और ये एक दूसरे के बिल्कुल क्लोज जा रही हैं, तो ऐसा लगेगा कि ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही हैं। ये किसके कारण है दोस्तों, Bernoulli's theorem के कारण, बरनौली प्रमेय के कारण। दूसरा दोस्तों, वायुयानों का उड़ना। तो वायुयानों का उड़ना भी दोस्तों बर्नौलीज प्रमेय के कारण है। वायुयान के अंदर क्या होता है, जो वायुयान के आपके पंख होते हैं वो इस तरह, जैसे मान लीजिए ये वायुयान के पंख हैं तो ये इस तरह रोटेट करते हैं दोस्तों, जो आपकी स्पीड है, हवा की स्पीड है, वो क्या हो जाएगी, ऊपर आपकी ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ पे इन पंखों के ऊपर वाले हिस्से में जो वेलोसिटी है, मान लो ये we one है, और इन पंखों के नीचे वाले हिस्से में वेलोसिटी है we to. जब ये पंख इस तरह रोटेट करेंगे कि ऊपर वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी, तो we one पंखों के ऊपर जब वेलोसिटी ज़्यादा होगी तो यहाँ पे प्रेशर कम हो जाएगा, और प्रेशर कम होने की वजह से नीचे प्रेशर ज़्यादा होगा और ये दबाव डालेगा आपके एरोप्लेन पे और एरोप्लेन ऊपर उठ जाएगा। वायुयान इस प्रकार उड़ते हैं। तो ये भी बर्नौलीज प्रमेय पे काम करते हैं दोस्तों। इसी प्रकार बहुत सारे जो यंत्र हैं, गाड़ी का कार्बोरेटर, पेंट गन या स्प्रे, सेंट स्प्रे, पेंट गन जिसे हम सेंट पेंट छिड़कते हैं या सेंट स्प्रे करने की जो विधि है वो भी बर्नौलीज थ्योरम पर आधारित है दोस्तों। और क्या दोस्तों, तेज आंधी में टिन की छतों से टिन का उड़ जाना भी बर्नौलीज प्रमेय के कारण है। आपने देखा हो दोस्तों, हम इस प्रकार का एक टिन रखते हैं छतों के ऊपर ढकने के लिए, तो जब तेज़ आंधी चलती है दोस्तों टिन के ऊपर तो वायु की स्पीड ज़्यादा होती है और टिन के नीचे वायु की स्पीड होती है कम। तो टिन के नीचे वायु की स्पीड कम होने की वजह से प्रेशर बढ़ता है और प्रेशर बढ़ेगा तो ये टिन ऊपर उठ जाएगा तो और उड़ जाएगा। तो घर की छत का उड़ जाना या टिन का उड़ जाना ये भी बर्नौलीज प्रमेय पर आधारित है दोस्तों। तो ये तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक थे दोस्तों, आशा है आपको समझ आए होंगे। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice time.